इस video में हम बनाने वाले हैं restaurant style paneer ki sabji. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने पनीर को फ्राई कर लिया है। अब उसी तेल में हम 2 कटा हुआ प्याज डालेंगे, कुछ अदरक के टुकड़े डालेंगे, 5 से 6 लहसुन की कलियां। हम इसे प्याज के हल्का नरम होने तक इसे पकाएंगे। प्याज जो है वो हल्का नरम हो गया है। अब हम इसमें 2 कटा हुआ टमाटर डालेंगे और टमाटर के नरम होने तक इसे पकाएंगे। ये देखिए, टमाटर जो है वो नरम हो गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हम इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए, हमने उसे ठंडा कर कर उसका पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हमने कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल गरम किया है। इसमें हम आधा चम्मच गोटा जीरा डालेंगे, 2 इलायची और 1 दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे, 1 तेज पत्ता डालेंगे। आधे मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, चला लेंगे इसे। उसके बाद हम इसमें 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, फिर इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें तैयार किए हुए पेस्ट को डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें 1 बड़ा चम्मच बेसन डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मसाले के पकने तक पकाएंगे।
ये देखिए मसाला जो है वो अच्छी तरीके से पक चुका है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। आपको जितनी पतली या गाढ़ी ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें टेस्ट के अनुसार नमक ऐड करेंगे। फिर इसे ढक कर ग्रेवी में उबाल आने तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। ये देखिए ग्रेवी में अच्छा सा उबाल आ गया है। अब हम इसमें फ्राइड किए हुए पनीर को डाल देंगे। फिर हम इसमें एक हरी मिर्च जिसे हमने बीच से कट किया है उसे डाल देंगे। एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे। फिर सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे ढक कर 5 से 7 मिनट के लिए पकाएंगे। अब 5 से 7 मिनट बाद ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। हमारी restaurant style paneer ki sabji बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे आप रोटी, पराठे, पूड़ी या नान या किसी के साथ भी खा सकते हैं। इस तरीके से आप एक बार paneer ki sabji को बनाकर ज़रूर ट्राई करें। और अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.